दोस्तों अगर आप चाहते हैं अपने आधार कार्ड में अपना डेट ऑफ बर्थ चेंज करना और आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं है, तो आज के वीडियो में आपको ऐसा प्रोसेस बताऊंगा जिसको आप आसानी से अपना डेट ऑफ बर्थ चेंज कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं है, अगर ऑनलाइन अगर आप जाते हैं, अगर चेंज करते हैं अपना डेट ऑफ बर्थ वगैरह आधार में, तो आपको एक वैलिड डॉक्यूमेंट अपडेट करना पड़ता है, यानी अपलोड करना पड़ता है। अगर आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है तो आज के वीडियो में आपको ऐसे कमाल का ट्रिक बताऊंगा जिसको आप फॉलो करके आसानी से बिना किसी डॉक्यूमेंट का घर बैठे ही आप अपने आधार कार्ड का अपना डेट ऑफ बर्थ आसानी से चेंज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो चलिए कंप्यूटर के स्क्रीन पर चलते हैं और इस प्रोसेस को जान लेते हैं कि कैसे आप घर बैठे ही बिना किसी डॉक्यूमेंट का अपने आधार में अपना डेट ऑफ बर्थ कैसे चेंज करेंगे।
दोस्तों सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है, UDI के जो आधार का ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पे आने के बाद यहाँ पे पहला वाला वेबसाइट पे क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। वो नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है आधार अपडेट में, नीचे यहाँ पे update demographic data date and check status, इस पर आपको सिंपल सा क्लिक करना है आकर के। तो सिंपल सा यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन करना है। जिनका भी आधार कार्ड है उनका अगर आपको डेट ऑफ बर्थ बदलना है, चेंज करना चाहते हैं, जिनका कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास अवेलेबल नहीं है, तो आप इजीली आधार अपडेट कर सकते हैं। तो मैं आपको आज के वीडियो में पूरा फुल प्रोसेस बताऊंगा। सबसे पहले जिनका भी चेंज करना हो उनका आधार नंबर यहाँ पे लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आधार नंबर डालना है। आधार नंबर डालने के बाद कैप्चर को फिल करना है। कैप्चर को फिल करने के बाद सेंड OTP पे क्लिक करेंगे तो जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक OTP जाएगा, यह OTP डालना है। डालने के बाद यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको सिंपल सा ऑनलाइन अपडेट सर्विस पे क्लिक करना है। यहाँ पे सर्विस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपडेट आधार ऑनलाइन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको सिंपल सा जाकर के क्लिक कर लेना। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बताया गया कि कैसे ये काम करता है। तो सिंपल सा आपको एक बार देख लेंगे और देखने के बाद यहाँ पे प्रोसीड टू अपडेट आधार पे सिंपल सा क्लिक करेंगे। अब आपको अपना आपका डेट ऑफ बर्थ चेंज करना, तो सिंपल सा आप अपने डेट ऑफ बर्थ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ को मैं करेक्शन करने चल रहा हूँ तो डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे प्रोसीड टू अपडेट आधार पे क्लिक करना है। सिंपल सा देखिए ऑलरेडी जो मेरा करंट जो डेट ऑफ बर्थ है ये है। अब यहाँ पे आपको सिंपल सा ध्यान रखना है कि जो आपको नया वाला डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे आपको चूज कर लेना है, यानी डिटेल टू बी अपडेट। तो यहाँ पे आपको सिंपल सा सेलेक्ट कर लेना है डेट बर्थ, यानी जो आपको करेक्शन करना है यहाँ पे आपको सारा डिटेल यहाँ पे डालना है। और डालने के बाद नीचे यहाँ पे अटैच डॉक्यूमेंट है, यानी आपको एक वैलिड डॉक्यूमेंट अटैच करना होता है, लेकिन आपके पास तो कोई भी वैलिड डॉक्यूमेंट है नहीं, तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको करना है। सिंपल सा इस पर सेलेक्ट करिएगा और सबसे नीचे आपको दो ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे UDI standard form certificate issued by ये ऑफिशियल वाला, यानी यहाँ पे दोनों में से आप किसी को भी सेलेक्ट करेंगे तो मैंने ऊपर वाला सेलेक्ट करूँगा, इसको आपको सिंपल सा सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ओके पर क्लिक कर लेना है, यानी व्यू अपलोड डॉक्यूमेंट, यानी जो आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उसी लिंक पे क्लिक करके इस फॉर्म को आपको सिंपल सा डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे आपको सारा कुछ डिटेल है, इस डिटेल को भरना, जैसे आपको अपना यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल देना है यहाँ पे जा करके, और यहाँ पे अपना जो भी आपका डिटेल है सारा कुछ भरना है, पेन, आपका डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे अपना सिग्नेचर, यहाँ पे एक फ़ोटो आपको लगाना है। और लगाने के बाद यहाँ पे सारा डिटेल आपको भर देना है जो भी। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि आप इसको अटैच यानी किसी एक ऑफिसर से आपको अटैच करना, जैसे आप गांव में हैं तो ग्राम पंचायत अधिकारी के जो मुखिया होता है उससे करा सकते हैं। अगर आप म्युनिसिपैलिटी में हैं यानी आप कस्बे उस्बे में हैं, तहसील में हैं, तहसीलदार से या हेड ऑफिस से, कोई भी एक सीनियर पर्सन है, यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। तो कोई भी एक अटैच आपको यहाँ पे सिंपल सा कर लेना है, करके यहाँ पे उसका सिग्नेचर और सील और मुहर लगवा करके सिंपल सा इसको यहाँ पे मतलब फॉर्म को देखो फिल करके भी बताया है कि कैसे इसको फॉर्म को फिलअप करना है। तो सारा डिटेल आपको ऐसे भरना है और साइन फोटो आपको यहाँ पे क्रॉस करना होता है और आपको यहाँ पे मोहर वोहर जो भी आप लगवाना चाहते हैं यहाँ पे सिंपल सा लगवा लेंगे। तो आपको यहाँ पे देखिए ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपके ग्राम पंचायत में है तो आप ग्राम विकास अधिकारी हैं या स्कूल वगैरह कॉलेज वगैरह में पढ़ते हैं तो जो प्रिंसिपल होते हैं उनके भी यहाँ पे लगवा सकते हैं। जो लास्ट वाला है सीनियर वाला, ये आप यहाँ से कोई भी स्कूल वगैरह का ये लगवा सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारा इंस्टीट्यूट वगैरह का कोई भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट हो चाहे कॉलेज हो वहाँ से भी लगवा सकते हैं। उनके जो प्रिंसिपल का मोहर वगैरह होता है या ग्राम पंचायत का जो मुखिया होते हैं वहाँ से भी आप यहाँ पे क्लिक करके इसको अटैच कर लेना। बस इसको आपको सिंपल सा ये कर लेना, भर लेना। भरने के बाद आपको अपने मोबाइल से स्कैन कर लेना है इस डॉक्यूमेंट को। और डॉक्यूमेंट को स्कैन करने के बाद आपको सिंपल सा क्या करना है मैं आपको बता दे रहा हूँ। इसको यहाँ पे स्कैन करने के बाद यहाँ पे इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे सिंपल सा यहाँ पे चले जाना है और अपने मोबाइल में एक PDF इसका बना लेना है। और बनाने के बाद आपको सिंपल सा वही अपना वेबसाइट खोल लेना है और इस यहाँ पे आपको इसको अटैच कर देना है। तो सिंपल सा जा करके कंटिन्यू टू अपलोड पे क्लिक करके जहाँ पे भी वो डॉक्यूमेंट होगा यहाँ से सेलेक्ट करके आपको सिंपल सा क्या कर लेना है और यहाँ पे आपको यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। अब सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे आपको सिंपल सा क्लिक कर लेना है। जब क्लिक करेंगे तो कहेगा are you want to change, मतलब जो आपका डेट ऑफ बर्थ हो ये आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सिंपल सा ओके वाले बटन पे आपको सिंपल सा क्लिक कर लेना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिएगा कुछ टाइम लगता है। तो यहाँ पे देखिए जो अपडेट वाला है आपका आधार, तो ये डेट आपका डेट ऑफ बर्थ दिखाएगा। और जो भी है इसका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आपको मैंने बताया था, अगर आपके पास कोई भी आईडी प्रूफ नहीं है तो सबसे नीचे वाला सेलेक्ट करके और आप अपने ग्राम पंचायत अधिकारी हो गया, चाहे स्कूल का कॉलेज का हो गया, चाहे तहसील में कोई भी गेस्टेड ऑफिसर हो उससे, या आप अगर नगर निगम में रहते तो वहाँ पे तहसील पे जा कर के आप इसको किसी भी मतलब गेस्टेड एक अधिकारी से आपको मोहर वगैरह करा लेना है, यानी मोहर वगैरह दस्तखत वगैरह करा करके सिग्नेचर वगैरह करवा करके इस चीज़ को अपलोड करना। अगर आप चाहते हैं इसमें कोई करेक्शन करना तो यहाँ से एडिट का भी ऑप्शन है, यहाँ पे एडिट पे जाके आप एडिट भी कर सकते हैं, नहीं तो इन दोनों को चेकबॉक्स को आपको सिंपल सा क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपल सा नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। जब नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो सिंपल सा आपको क्या करना है, यहाँ पे एग्री कर लेना है। एग्री करने के बाद आपको यहाँ पे पे यू यानी यहाँ पे दो ऑप्शन है, यानी आपको क्या करना है 100 रुपीज़ का, यानी आप यहाँ पे देख सकते हैं 50 रुपये का आपको चार्ज किया जाएगा, यानी अपडेट करने के लिए 50 रुपये को आपको भुगतान करना पड़ता है। तो सिंपल सा आपको 50 रुपये पर सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पे, और यहाँ पे मेक पेमेंट पे आपको सिंपल सा क्लिक कर लेना है। जैसे मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपका किसी भी माध्यम से वॉलेट से, क्रेडिट कार्ड के, नेट बैंकिंग, UPI या किसी भी माध्यम से आपको सेलेक्ट करके इसको 50 रुपये का पेमेंट कर देना। जैसे पेमेंट पर क्लिक कर देंगे तो आपका एक रिसिप्ट जनरेट हो जाएगा, यानी सिंपल सा आपका क्या हो जाएगा, एक रिसिप्ट जनरेट हो जाएगा। रिसिप्ट यहाँ पे जनरेट हो चुका है, देखिए यहाँ पे 50 रुपये का पेमेंट वाला ये आपका रिसिप्ट जनरेट हो गया। बस इसको आपको अपने पास रख देना है और यहाँ पे जो SRN number है बस इसको आपको सिंपल सा कॉपी कर लेना है यहाँ से, और कॉपी करके आप अपना स्टेटस है जो यहाँ पे आप अपना स्टेटस को भी चेक कर सकते हैं। ये विदिन आपके 10 दिनों के अंदर ये क्या हो जाएगा, आप सारा चीज़ वेरीफाई किया जाएगा। वेरीफाई करने के बाद UIDAI द्वारा वेरीफाई किया जाएगा। वेरीफाई करने के बाद आपको 10 दिनों के अंदर ये आपका जो डेट ऑफ बर्थ है ये इजली कोई भी डॉक्यूमेंट आपको वैलिड डॉक्यूमेंट ना होने की वजह से भी इजली आप इसको अप्रूवल करा करके अपने आप डेट ऑफ बर्थ को चेंज करा सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। आपके मन में कोई भी डाउट या कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।